Hey guys, what's up and welcome to Mayapuri Cut. भैया आज मैं आपके लिए कोरोना वायरस से भी ज्यादा भयंकर जो चीज आज की डेट में सिनेमा हॉल्स में लगी है उसका review लेके आया हूं, यानी कि baaghi 3। तो भैया इस मूवी में स्टार्टिंग में जो लीड कैरेक्टर्स हैं वो है tiger Shroff, Ritesh Deshmukh, Shraddha Kapoor and Jaideep Ahlawat. तो ये मूवी स्टार्ट होती है भैया कि दिखाया जाता है कि इसमें जैकी श्रॉफ के बेटे हैं दो, और जैकी श्रॉफ की किसी तरीके से डेथ हो जाती है, वो पुलिस में होते हैं। उसके बाद रितेश देशमुख और tiger shroff उनके बच्चे होते हैं। रितेश देशमुख जो बड़ा बेटा होता है वो थोड़ा अक्ल से डम होता है, कमजोर होता है। वहीं tiger shroff छोटा बच्चा होने के कारण भी बहुत ज्यादा ही स्ट्रांग होता है, एक्सट्रीमली स्ट्रांग होता है। और रितेश देशमुख को जब भी उसकी जरूरत पड़ती है tiger shroff के लिए चिल्लाते हैं रानी। tiger shroff जहां पे भी होते हैं वो टपक के वहां पे आ जाते हैं उनको बचाने के लिए। उनका ये मानना है कि भैया मेरे बड़े भाई को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता, अगर तुमने लगाया मैं तुम्हें फाड़ के रख दूंगा, मेरे पे आती तो मैं सह लेता, मेरे भाई पे आती तो मैं फोड़ देता हूं। ये उनका लाइफ का मोटो होता है और इसी मोटो से पहला हाफ जो है पूरा खिंच जाता है। सिर्फ इनका ब्रो कोड ब्रोमांस दिखाने के लिए इन्होंने पहला हाफ पूरा खींच दिया। दिखाया जाता है कि रितेश देशमुख की पुलिस में जॉब लग जाती है आफ्टर their father. उसके बाद tiger shroff के ऊपर बहुत सारे केसेस होते हैं क्योंकि यार वो बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़ा करने में लगे रहते हैं, हमेशा भाई को बचाने के चक्कर में हमेशा किसी ना किसी से लड़ते रहते हैं। और वहीं साइड बाय साइड स्टोरी चल रही होती है आईपीएल की, यानी कि जो इस मूवी के विलन है जयदीप अहलावत, मतलब उन्होंने पार्ट निभाया, जो मेन विलन है वो कोई और है, Jaideep Ahlawat is a kind of छोटा विलन जिसको आप कह सकते हैं, पार्ट ऑफ विलन। तो उनका यह काम होता है कि वो इंडिया से फैमिली स्मगल करके सीरिया भेजते हैं। सीरिया में जो मेन आईसिस का जो मेन हेड ऑर्गेनाइजेशन का मालिक होता है वो ये काम करता है कि वो उन फैमिलीज को बुलाता है और इनको स्लीपर सेल बना के जगह जगह पे बॉम्ब ब्लास्ट करवाता है। तो आईपीएल जो यहाँ पे कैरेक्टर होता है उसका ये काम होता है कि सारी फैमिलीज को इकट्ठा करके हम सीरिया भेजेंगे। और वहीं पे भैया Ritesh Deshmukh as a police officer उनको ये जिम्मेदारी दी जाती है कि आप जाके इस चीज को संभालिए ताकि ये जो फैमिलीज अब जो तहस नहस हो रही है थोड़ी कम हो। तो उसमें भैया कैसे कैसे tiger shroff जो होता है वो जाके एक्शन करता है, लड़ाई झगड़ा tiger shroff करता है, लेकिन नाम हो जाता है रितेश देशमुख का। अब ये जो स्टोरी आगे बढ़ती जाती है, रितेश देशमुख के इतने ज्यादा प्रमोशन हो जाते हैं कि उनको भेज दिया जाता है सीरिया। सीरिया में जाके अब भैया रितेश देशमुख हो जाते हैं किडनैप, जैसे कि हमने ट्रेलर में देखा था। और उसके बाद tiger shroff जाके सीरिया जाते हैं उनको बचाने के लिए। इसके ऊपर पूरी की पूरी baaghi 3 बेस्ड है। अगर मैं स्टोरी की बात करूं तो हाँ, आप कह सकते हो स्टोरी में कुछ कंसेप्ट ट्राई किया इन्होंने नया लाने का, लेकिन स्टोरी के जो काफी हद तक जो सीन्स है वो अलग अलग मूवीज से कॉपी किए हुए हैं। जितने भी एक्शन सीक्वेंसेस आप देखेंगे वो या तो साउथ की मूवी से कॉपी किए हुए हैं, कुछ सीन्स जो फॉरेन की वेब सीरीज होती है मनी हाइस्ट उनसे कॉपी किए गए हैं। और ये जो है मत मिक्सचर बना दिया गया है कि साउथ की मूवी से कुछ सीन उठा लो, हॉलीवुड से कुछ सीन उठा लो और बना दो baaghi 3। ये अहमद खान जो इनके डायरेक्टर थे इन्होंने ये नुस्खा अपनाया, लेकिन ये नुस्खा ऑडियंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। स्टोरी की जहां तक मैं बात करूं, बहुत ज्यादा टाइम लगाती है स्टोरी बिल्ड होने में। जो हमने स्टोरी ट्रेलर में देखी थी वहां तक स्टोरी को आते आते भैया पूरा इंटरवल बीत चुका है। इंटरवल के बाद की वो पूरी की पूरी कहानी है। जो फर्स्ट हाफ मूवी का 1-1.25 घंटा बीतता है, बहुत ज्यादा बोरिंग लगने लगता है। हाँ मानता हूं कुछ कुछ सीन्स, स्पेशली जो सतीश कौशिक गेस्ट अपीयरेंस में आते हैं, उनके कुछ कुछ सीन्स हाँ कॉमेडी है। tiger shroff और रितेश देशमुख के भी कुछ कुछ आप मान सकते हैं कॉमेडी है, लेकिन स्टोरी में बिल्कुल कुछ ज्यादा दम नहीं है। अगर मैं एक्शन सीक्वेंसेस की बात करूं तो हाँ एक्शन सीक्वेंसेस इस मूवी में काफी हद तक अच्छे हैं। जो फाइटिंग सीन होता है tiger shroff को हमें पता है कि वो एक्शन में सबके बाप है। आज के डेट में यंगस्टर्स में सबसे बेस्ट अगर एक्शन कोई कर सकता है तो वो है tiger shroff. तो हाँ उन्होंने एक्शन अपने हद तक सही किया, लेकिन एक्शन को भी कुछ ज्यादा ही ओवर करके दिखाया गया इस मूवी में। इस मूवी के एक्शन को देखने के बाद सलमान खान जरूर ये चीज बोलेगा कि भैया मैंने भी इतना इतना ज्यादा कभी नहीं दिखाया था जितना तुम लोगों ने दिखा दिया। मैं तो सिर्फ नाम से बदनाम हूं, तुम लोग काम से ही बदनाम हो, लिटरली पता लग रहा है देख के, क्योंकि एक्शन में कुछ भी हो रहा है। बहुत ज्यादा इस मूवी को ओवर ड्रामेटिक बनाया गया है। I know ये मूवी मतलब आप लोगों को जो review है वो ज्यादा लोगों को पसंद नहीं आएगा कि मतलब baaghi 3 के बारे में आप कोई कैसे बोल सकता है ये वो। tiger shroff ने अपना काम ठीक किया है, जो एक्शन वो करते हैं अच्छा है, लेकिन उनकी एक्टिंग में भी कोई दम नहीं है भैया। अब स्टोरी भैया सिर्फ tiger shroff हो या तो कुछ कह नहीं सकते ना, लेकिन अब स्टोरी में भी कुछ दम होना चाहिए। shraddha kapoor की वही मैं बात करूं तो उनकी परफॉर्मेंस में बिल्कुल भी दम नहीं है। उनको लिया क्यों गया इस मूवी में कुछ समझ में नहीं आया। बहुत ही ज्यादा ओवर एक्टिंग लगी है उनकी इस मूवी में। इवन रितेश देशमुख भी होते हैं, उनकी एक्टिंग ठीक है, उनकी हम मान सकते हैं कि उन्होंने अपना रोल काफी हद तक अच्छा किया है। वो एक बेसिकली कमजोर टाइप के लड़के बने हैं, बड़ा भाई है वो कमजोर है, थ्रू आउट the movie कमजोर लगे हैं, लेकिन एंड में जाते जाते उनके अंदर का हल्क बाहर आ जाता है और वो सबको उठा उठा के पटकते हैं। तो वो चीज देखने में बहुत अच्छा लगता है। और हालांकि मैं गानों की बात करूं तो मूवी के गाने भी कुछ एज सच इंटरेस्टिंग नहीं है। आपको मूवी से निकलने के बाद कोई ऐसा सीन नहीं होगा तो आपको वर्थ रिमेम्बरेबल याद रहे यार कि मतलब हाँ ये चीज अच्छी थी, ये चीज मूवी में अच्छी थी। तो स्टोरी में कहीं पे भी दम नहीं है, एक्शन सीक्वेंसेस ठीक है, अच्छे हैं, गाने में कहीं भी दम नहीं है, डायरेक्शन भी बिल्कुल खराब है। बागी सीरीज की ये अब तक मैं कह सकता हूं कि सबसे लो वैल्यू मूवी थी, सबसे बेकार मूवी थी बागी सीरीज की अब तक की। बागी 1 बहुत कमाल की थी, बागी 2 वाज लेकिन 3 उससे भी ज्यादा बेकार है। I am sorry to say भैया to the Tiger Shroff fans, पर सीरियसली यार ये मूवी इतनी अच्छी नहीं है। आप लोग इतना अपना पैसा इस पर बर्बाद मत करिए। अगर आपको भैया कोरोना वायरस से जो मोदी जी कह रहे हैं बच के रहो, घर पे रहो, बिल्कुल सही कह रहे हैं। बागी से भी बच के रहो, कोरोना वायरस से भी बच के रहो, इन सब चीजों से बच के रहो कि भैया येस बैंक का जैसे नुकसान हो गया ना, उधर पैसे भरने अब उनको पड़ रहे हैं, वैसे आपको फालतू में आपका पैसों का नुकसान हो जाएगा। baaghi 3 की अगर आप लोगों ने टिकट खरीद ली तो मेरा भी हो गया, दिमाग की भी दही हो गई और फालतू का टाइम पास हुआ। मतलब अब मैं क्या करूं अब ये भैया टाइम पास करने के लिए मैं पबजी खेलो, पबजी खेलो यार, पबजी में ज्यादा एक्शन होता है इस मूवी से, ज्यादा बढ़िया एक्शन होगा, उसमें ज्यादा आपको इंटरेस्ट आएगा। तो भैया अगर मैं रेटिंग की यहाँ पे फाइनली बात करूं तो मैं इस मूवी को 1.5 से 2 स्टार देना चाहूंगा। 2 स्टार ही मैक्सिमम सिर्फ रितेश देशमुख की वजह से एंड जैकी श्रॉफ की वजह से। जैकी श्रॉफ और tiger shroff हमें पहली बार ऑन स्क्रीन एक साथ देखते हैं एक मूवी में, तो वो देख के हाँ अच्छा लगता है। और कुछ कुछ डायलॉग्स भी इस मूवी में अच्छे हैं, स्पेशली जयदीप अहलावत के काफी डायलॉग्स अच्छे हैं और उनकी परफॉर्मेंस सबसे अच्छी है इस मूवी में। उन्होंने जब अपना विलन का रोल निभाया वो बहुत ही अच्छी तरीके से निभाया और एंड में जाते जाते दिल जरूर जीत जाते हैं वो। और इस मूवी में खास कुछ है नहीं, 1.5 से 2 star max, 2 out of 5 star for Baaghi 3। तो ये तो था यार हमारा रिव्यू baaghi 3 का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें जरूर बताना यार कि आपको लोगों को baaghi 3 कैसी लगी। Till then don't forget to subscribe Mayapuri Cut.